हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवांग शर्मा और Online Education Consultant में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि अभी मैंने कुछ दिनों पहले भी एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि सुभारती यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल एग्जामिनेशन की जो है डेट अनाउंस हो चुकी है, जो कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट है, twenty fourth of March 2022। तो उसके लिए आपकी कुछ क्वेरी आई थी, इवन बहुत सारी कॉल्स भी आई थी जिसमें आप लोगों ने पूछा था कि उसको फुल ब्रीफ में एक बार आप, मैं आपको समझा दूं। और उसके साथ साथ ये है कि कुछ लोग हमेशा बोलते हैं, जो कि मेरे पास कॉल आती है कि कुछ वीडियोज़ ऐसी उन्होंने देखी होती है यूट्यूब पर जहाँ पर उनको बताया जाता है कि एग्ज़ाम कैंपस के अलावा अगर कहीं है तो वो फेक होगा। उसके लिए भी मैं आप वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है आपके एडमिट कार्ड पर एग्ज़ाम सेंटर आपका यूनिवर्सिटी कैंपस ना हो तो कहीं और हो, तो वो आप कैसे क्रॉस चेक कर सकते हैं कि हाँ वो यूनिवर्सिटी का ही था या कुछ अलग था। तो उस सब चीज़ों के लिए मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, जहाँ मैं आपको उसके बारे में ब्रीफ में सारी डिटेल आपको अब बताता हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ चेक कर पा रहे हैं, हम अभी ऑफिशियल वेबसाइट Subharti D D E dot com पर हैं, जहाँ पर एग्जामिनेशन का हमें दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं Examination Schedule. अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो Examination Schedule यूनिवर्सिटी का ओपन हो जाता है। एग्जामिनेशन में ये है प्रैक्टिकल जो है एग्ज़ाम, उसकी डेट शीट जो आप देखना चाहते हैं वो यहाँ पर दी गई है, और मेन एग्ज़ाम जो है वो यहाँ पर दिए गए हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं उन स्टूडेंट्स की जिनका फोर्थ सेमेस्टर है। फोर्थ सेमेस्टर यानी कि अगर बीए था आपका, एमबीए था, कोई भी था, अगर आपका फोर्थ सेमेस्टर है तो फोर्थ सेमेस्टर का अगर आप ओपन करते हैं तो फोर्थ सेमेस्टर में आपको यहाँ पर शो हो जाएगा कि ये सारे के सारे देखिए, एमए इंग्लिश अगर ऊपर दिया हुआ है 401 से 24 मार्च से एग्ज़ाम स्टार्ट है, और ये 401 वाले सारे के सारे कोड हैं, यानी कि जिसका भी फोर्थ सेमेस्टर है सिर्फ उसके लिए ये डेट शीट अवेलेबल है। अब अगर आप यहाँ पर मेरे से पूछते हैं कि मेरा अगर बीए है तो मेरा कौन-कौन सा है, तो उसके लिए आपको अपने एडमिट कार्ड का वेट करना होगा। और एडमिट कार्ड मैं आपको बता दूं कि एडमिट कार्ड हमेशा जो होता है, जैसे कि मान के चलिए अगर आपका 24 से यहाँ पर शो हो रहा है तो Admit Card Update होने में 23 तारीख तक अपडेट होते हैं और कई बार लेट भी हो जाते हैं, और वो अगर आप फोर्थ सेमेस्टर दे रहे हैं तो आपको ऑलरेडी पता होगा। और 8 अप्रैल को आपका यानी फ्राइडे को आखिरी एग्ज़ाम है, यानी कि 8 अप्रैल तक ये सारे के सारे एग्जामिनेशन की डेट शीट दी गई है। इसके बाद बात करते हैं दूसरे जो है कि थर्ड सेमेस्टर। थर्ड सेमेस्टर यानी ए ट्वेंटी ट्वेंटी वन, किसी का भी अगर ए ट्वेंटी ट्वेंटी वन सेशन था तो उनका थर्ड सेमेस्टर है, यानी कि जिन्होंने अक्टूबर में सेकंड सेमेस्टर दिया था उनका यहाँ पर थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा। और इसमें आप देख सकते हैं 301 से यहाँ पर दिया गया है, 24 तारीख से ही सभी के एग्ज़ाम स्टार्ट हैं और एग्ज़ाम की लास्ट डेट है 8 अप्रैल तक की दी गई है। फिर बात करते हैं सेकंड सेमेस्टर, यानी कि अगर सी ट्वेंटी ट्वेंटी की हम बात करें तो वो सारे के सारे आपका जो था वो सेकंड सेमेस्टर है सी ट्वेंटी वन।
C21 में भी 24 तारीख से है और 21 सेकेंड सेमेस्टर जैसे मैंने बोला था 201 से स्टार्ट है। ये सभी का आपका जो होगा सेकेंड सेमेस्टर होगा और फर्स्ट सेमेस्टर ए 21-22 उनका फर्स्ट सेमेस्टर होगा, यानी उनका जो पेपर कोड है 101 से स्टार्ट होगा। तो ये तो डेट शीट है उनके लिए जिनका मेन एग्जाम है। फिर बात करते हैं प्रैक्टिकल एग्जाम की। प्रैक्टिकल एग्जाम की भी जो डेट शीट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। प्रैक्टिकल एग्जाम होगा किसका, सबसे पहले तो यही क्वेश्चन है। तो प्रैक्टिकल एग्जाम सिर्फ उन कैंडिडेट्स का होगा जो कि जिनके नॉर्मल कोर्सेज नहीं हैं, यानी कि जिसका बीसीए था या फिर बीबीए था या फिर एमबीए था, उन सभी के प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं जिसकी डेट शीट दी गई है। और इसमें आपको एक चीज़ और मैं क्लियर कर दूं कि आप सभी का जिनका भी एमबीए अगर है तो एमबीए वालों को मैं स्पेशली बता दूं, और एमबीए के साथ बीसीए जो था, एमसीए था, पीजीडीसीए था, यानी जिनके लास्ट सेमेस्टर में एनरोल हो चुका था उन्हीं का ये होगा। तो उन सभी के लिए बता दूं कि उनके सभी के जो होंगे एग्ज़ाम में प्रैक्टिकल असाइनमेंट सब जाएगा और प्रोजेक्ट भी आपको इस बार सबमिट करना होगा। क्योंकि लास्ट टाइम जून में मेरे को बहुत सारी क्वेरी आई थी कि सर हमारा रिजल्ट नहीं शो हो रहा है, अंडर प्रोसेस हो रहा है। तो उस सभी का सिर्फ एक ही रीज़न था, क्योंकि वहाँ पर आपका जो था आपके असाइनमेंट या प्रोजेक्ट सबमिट नहीं हुए थे, जिस वजह से ये सब आपको प्रॉब्लम आई थी। फिर बात करते हैं कि एग्ज़ाम आपका होने किस तरीके से वाला है। तो होने के लिए एग्ज़ाम का मैं आपको बता दूँ, एग्ज़ाम आपका जो होगा वो सारे के सारे जो होंगे आपके थियोरेटिकल होंगे। ओएमआर शीट पर कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, ना ही कोई ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, सब ऑफलाइन होगा। इसको आप एवेल्यूशन प्रोसीजर में जाकर भी पढ़ सकते हैं। और उसके बाद मेन जो आपका है कि एग्जामिनेशन सेंटर, हमेशा कई मेरे को वीडियो आपकी आती है, देखता रहता हूँ मैं, या फिर कुछ लोग भी होते हैं जो बताते हैं कि सर हमारा जो है एग्ज़ाम जो है वो एग्ज़ाम सेंटर से बाहर है। तो हमने ऐसी वीडियो देखी है जहाँ पर हमें ये बताते हैं कि एग्जामिनेशन अगर आपका सेंटर से बाहर है तो मान्य नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर की जो लिस्ट है वहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल 17 सेंटर यूनिवर्सिटी के हैं। और हाँ ये है कि सारे के सारे ही उत्तर प्रदेश में ही हैं, यानी स्टेट से बाहर कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर नहीं है। यानी कि अगर आपका एडमिट कार्ड पर अगर ये शो नहीं होता है कि आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर जो है वो यूनिवर्सिटी कैंपस नहीं है, तो इस लिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। इस लिस्ट में जो जो आपको एग्ज़ाम सेंटर दिए गए हैं, अगर आपके एडमिट कार्ड पर यही एग्ज़ाम सेंटर है तो पूरी तरीके से मान्य होगा। तो ये सारा का सारा आप वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, एक एक डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और प्रैक्टिकल के लिए जो मैंने आपको बोला था 21 मार्च से लेकर 24 मार्च तक के जो प्रैक्टिकल है वो आप ये देख सकते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट के कौन-कौन से प्रैक्टिकल होंगे। इसके लिए आपका ये है कि अगर आपने डायरेक्ट यूनिवर्सिटी से एडमिशन लिया हुआ है तो यूनिवर्सिटी में आपको कैंपस में जाकर ये प्रैक्टिकल देने होंगे, और अगर आपने किसी सेंटर के थ्रू लिया है तो आप अपने सेंटर से कॉन्टैक्ट करेंगे, वो आपको प्रैक्टिकल का अपना डेट जो भी है वो अपने पास करवा लेंगे।
तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन थी जो एग्ज़ाम के रिगार्डिंग थी। अब एक और आपका जो क्वेश्चन है वो ये है कि अक्टूबर में जिन्होंने सेकंड सेमेस्टर दिया था तो उन सभी को पता होगा फर्स्ट सेमेस्टर का उनका एग्ज़ाम नहीं हुआ था। तो फर्स्ट सेमेस्टर को अभी जो है इसके साथ करवाएंगे या अगले सेमेस्टर के साथ करवाएंगे, उसके लिए अभी तक यूनिवर्सिटी से कोई अपडेट नहीं आया, बट उम्मीद करेंगे जल्द ही उसके लिए कोई अपडेट आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आएगी और अभी भी अगर आपको कोई डाउट है एग्जाम के लेकर, Admit Card को लेकर, तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको कर दूंगा।